अंतरराष्ट्रीय युवा विद्वान, जैन दर्शन में यूनिवर्सिटी टॉप व गोल्ड मेडलिस्ट, जैन सिद्धांत एवं न्याय विषयों को सरलता से समझाने वाले, यूएसए, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया आदि अनेक देशों में जैन धर्म की महती प्रभावना करने वाले, पंडित टोडरमल पुरस्कार, युवा विद्वत रत्न आदि अनेक पुरस्कारों से सम्मानित मूर्धन्य विद्वान डॉक्टर संजीव कुमार गोधा जयपुर द्वारा जानिए धर्म का मर्म।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं श्री निहाल चंद्र जी जैन, श्रीमती अचरज कुमारी जैन, श्री घेवर चंद्र जी जैन, श्रीमती कल्पना देवी जैन, श्रीमती सुनीता जैन, श्री विनय जैन, श्रीमती पूर्वी जैन, जयपुर, राजस्थान।
नमो अरिहंताणं नमो सिद्धाणं नमो आयर्याणं नमो उवज्झायाणं नमो लोये सव्वसाहुणम्। ओकारं बिन्दुसंयुक्तं नित्यं ध्यायन्ति योगिनः। कामदं मोक्षदं चैव ओंकाराय नमो नमः। अविरल शब्द घनोग प्रक्षालित सकल भूतल मलकलंकः मुनिभिरुपासित तीर्था सरस्वती हरतु नो दुरितान्। अज्ञानतिमिरान्धानां ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्री परम गुरुवे नमः। परंपराचार्य गुरुवे नमः। सकल कलुष विध्वंसकं श्रेयसां परिवर्धकं धर्म संबंधकं भव्य जीव मनः प्रतिबोधकारकं पुण्य प्रकाशकं पाप प्रणाशकमिदं शास्त्रं श्री संयम प्रकाश नामधेयम्। अस्य मूल ग्रंथ कर्तारः श्री सर्वज्ञ देवास्तर उत्तर ग्रंथ कर्तारः श्री गणधर देवा प्रतिगणधर देवा तेषां वचनानुसार आचार्य श्री कुंद कुंदामनाये आचार्य सूर्यसागरेण विरचितं श्रोतारः सावधानतया शृण्वन्तु। मंगलं भगवान् वीरो मंगलं गौतमो गणी मंगलं कुंद कुंदाद्यो जैन धर्मोऽस्तु मंगलम। सर्वमंगलमांगल्यं सर्वकल्याणकारिकं प्रधानं सर्वधर्माणां जैनं जयतु शासनं जैनं जयतु शासनं जैनं जयतु शासनम। संयम प्रकाश नाम का यह ग्रंथ है।
आचार्य सूर्य सागर जी द्वारा लिखा गया यह उत्कृष्ट ग्रंथ प्रथम अधिकार सम्यक दर्शन अधिकार की यहाँ चर्चा चल रही थी और सम्यक दर्शन की चर्चा करते हुए सम्यक दर्शन की विधि या सम्यक दर्शन की प्रक्रिया में सात तत्वों की श्रद्धा को शामिल किया जाता है। जैसा कि उमा स्वामी आचार्य देव ने कहा है, तत्वार्थ श्रद्धानम सम्यक दर्शनम जीवा जीवाश्रव बंध संवर निर्जरा मोक्षास्तत्वम। जीव अजीव आश्रव बंध संवर निर्जरा और मोक्ष, ये सात तत्व कहे हैं। <laughs> इस तरह इन सात तत्वों के बराबर श्रद्धा होनी चाहिए। इस संबंध में जीव और अजीव तत्व की चर्चा अपेक्षित विस्तार से हम यहाँ कर चुके हैं। यहाँ आगे बढ़ रहे हैं आश्रव तत्व के संदर्भ में। आश्रव की चर्चा भी कल हम यहाँ कर चुके थे। आज तो हमें बंध तत्व की चर्चा की ओर बढ़ना है। कर्मों के आने का नाम आश्रव है और उस आश्रव के भी विविध प्रकार के कारण बतलाए गए थे। यद्यपि आश्रव के जो कारण बतलाए गए उनका बहुत विस्तार नहीं किया, लेकिन एक आधार बतला दिया, योग के निमित्त से, मन वचन काय के निमित्त से मुख्य रूप से आश्रव कहा गया है। फिर उसमें मिथ्यात्व, अविरति, कषाय और योग और अन्य प्रकार अंतर से प्रमाद को भी शामिल कर लिया गया। ये सब कहने के बाद कल जो एक महत्वपूर्ण बात कही थी उसमें बतलाया था आपको कि भाई ये जो कार्माण वर्गणाओं का आना ये द्रव्याश्रव है और जीव के परिणामों का होना वो भावाश्रव है। देखिए अब बंध तत्व की चर्चा 53 नंबर पेज पर। कर्मों के आश्रव के अनंतर ही बंध होता है। अनंतर, अनंतर मतलब समझिए आप, समय भेद नहीं है क्या।
कोई अंतर नहीं। नो गैप।
कर्मों के आश्रव के अनंतर ही, माने जैसे ही आश्रव हुआ और आश्रव होते ही बंध अपने आप हो जाता है।
युगपद होते हैं मानो।
मैंने आज क्षत्र चूड़ामणि 256 नंबर प्रवचन था जिसमें मैंने आज चर्चा की थी आश्रव तत्व की चर्चा करते हुए, संवर तत्व की चर्चा करते हुए हमने बात कही थी आपसे, जिसमें ये बंध क्यों नहीं है।
ध्यान होगा आप में से बहुत सारे लोगों को, आज आज ही हुई थी चर्चा। मैंने बारह भावनाओं में आश्रव के बाद में बंध भावना क्यों नहीं है? क्या आश्रव के बाद में बंध क्यों नहीं है?
दोनों एक ही हैं।
और यदि आश्रव के बाद में बंध नहीं है तो फिर संवर के बाद में निर्जरा भी नहीं होनी चाहिए थी क्या? अब जब संवर के बाद में निर्जरा कह रहे हो तो आश्रव के बाद में बंध को क्यों हटा दिया, बंध को क्यों नहीं लिया? ये चर्चा काफी विस्तार से दिन में हो चुकी है, मैं यहाँ दोबारा नहीं समझाऊंगा, लेकिन एक दो वाक्य जरूर कहूंगा कि आश्रव हो जाने पर बंध के लिए अलग से कुछ नहीं करना पड़ता। आश्रव होता है तो बंध अपने आप होता है।
वही पांच कारण सेम है।
क्या सेम कारण है। जिस छेद में से पानी आ रहा है तो आना और आकर के ठहरना, रुकना, इनके लिए दो अलग-अलग चीज नहीं। आ ही गया तो आ, आ गया, रुक गया, बस ठहरे गए वो।
वो ठहरे गए।
तो इस तरह से यहाँ जो बंध है इसके संबंध में कह रहे हैं अनंतर, अनंतर क्या
बिना अंतर के।
कर्मों के आश्रव के अनंतर ही बंध होता है, गैप नहीं है। अतः क्रम प्राप्त बंध तत्व का कथन किया जाता है। दो गाथाएं यहां द्रव्य संग्रह की प्रस्तुत कर दी, 32 और 33 नंबर की गाथा। कभी-कभी तो ऐसा लगता है क्रम से द्रव्य संग्रह की गाथाएं आती जा रही है और उनका भाव बताते जा रहे हैं। कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा है कि आप द्रव्य संग्रह की टीका लिख रहे हो, द्रव्य संग्रह की गाथाओं की व्याख्याएं कर रहे हो। देखिए, भज्यधिकमम जेणदु चेदन भावेण भाव बंधोय सो कम्माद पदे साणम अन्नोण प्रवेशणम इदरो पैडिट्टिदि अनुभाग पदेश भेदादु चतुविधो बंधो जोगा पैड़ि पदेसा तिदि अनुभागा कसाय दोन्ति। द्रव्य संग्रह 32 और 33 नंबर गाथा है। जीव के निज शुद्ध स्वभाव से विपरीत, क्या कहा? जीव के निज शुद्ध स्वभाव से विपरीत ऐसे मिथ्यात्व रागादि रूप अशुद्ध विभावों का होना है, वह भाव बंध है। क्या क्या कहा? किसे भाव बंध कहा? शुद्ध स्वभावों से विपरीत मिथ्यात्व रागादि रूप भाव, अशुद्ध भाव, उन भावों का होना ही भाव बंध है।
कई लोगों को जो अच्छे स्वाध्यायी लोग हैं वे सोच रहे होंगे, और कई बार इस तरह का मुमुक्षु मंडलों में, स्वाध्याय सभाओं में चर्चा का विषय भी रहता है, और वो विषय यह है, आश्रव और बंध में फर्क समझ में आ रहा है। क्या कर्मों के आने का नाम आश्रव है और बंध जाने का नाम बंध है। द्रव्य आश्रव और द्रव्य बंध में फर्क समझ में आ रहा है। कर्म परमाणु आए और रुके तो ये द्रव्य आश्रव और बंध ये बराबर समझ में आ रहा है, लेकिन भाव आश्रव और भाव बंध में क्या अंतर है? क्या समझ में आया क्या प्रश्न? भाव आश्रव और भाव बंध में क्या अंतर है? कि साहब जिन परिणामों से कर्म आते हैं वे परिणाम भावाश्रव हैं, और जिन परिणामों से बंधते हैं वे भावबंध। तो लेकिन जिन परिणामों से आते हैं और जिन परिणामों से बंधते हैं, क्या ये दो अलग-अलग तरह के परिणाम होते हैं? क्या सब दो अलग-अलग तरह के परिणाम तो नहीं है। तो फिर भाव आश्रव और भाव बंध, क्या ध्यान देना, भाव आश्रव और भाव बंध यदि इन दोनों के लिए अलग-अलग तरह के परिणाम नहीं हैं, तो फिर प्रश्न ये है कि इन दोनों में अंतर क्या है। मान लीजिए राग परिणाम हुआ, कषाय परिणाम हुआ, विभाव परिणाम हुआ, मिथ्यात्व परिणाम हुआ, द्वेष का परिणाम हुआ, क्रोध का परिणाम हुआ, तब उस क्रोध का जो परिणाम है वो क्रोध का परिणाम, उससे कर्म आएंगे और बंधेंगे। तो क्रोध के परिणाम को भावाश्रव कहना कि भावबंध कहना? थोड़ा सा बात सूक्ष्मता की तरफ जा रही है। उपयोग को एकाग्र करना, बातें कठिन नहीं है, बातें बड़ी मजेदार है भाई। वास्तव में तो दोनों के कोई भिन्न भिन्न कारण नहीं है, ठीक है ना। तो फिर भावाश्रव और भावबंध इन दोनों के बारे में कुछ तो कहना होगा, क्या कहोगे आप? तो जिनागम में कहा है राग परिणाम तो भावाश्रव है, और राग की स्निग्धता, राग में रुक जाना, राग परिणाम की चिकनाई, वो भाव बंध है। क्या ख्याल में आ रही है बात? राग और राग की स्निग्धता, राग और राग में रुक जाना, राग और राग में अटकना, क्या उसे भाव बंद कह करके पुकारा गया है।
आनंद मानना भी चलेगा क्या?
क्या तो इस तरह से पहले कभी अनेक बार किए हैं मैंने छेड़ाला के प्रवचन जो है ना मेरे, छेड़ाला के ऑडियो प्रवचन, उनमें इस बात को खूब खोला है हमने। मैंने जब प्रकरण आया था तो वो सब डले हुए भी हैं, यूट्यूब पर भी हैं, ऑडियो हैं और उस पर भी टेलीग्राम वगैरह पे भी होंगे, तो आपको वहाँ उस चीज़ को और विस्तार से वर्णन मिल सकता है। यहाँ देखिए क्या कह रहे हैं, इस भावबंध और आई हुई कार्माण वर्गणा का उक्त भावबंध के निमित्त से ज्ञानावरणादि रूप होकर हमने किए भाव, क्या हमने भाव किए और उन भावों के निमित्त से ज्ञानावरण, दर्शनावरण, मोहनी, अंतराय, वेदनी, आयु, नाम, गोत्र, ये जो कर्म प्रकृतियां हैं, इन कर्म प्रकृति रूप से होकर आत्मा के साथ संबंध होना ये द्रव्य बंध है। अर्थात जैसे दूध जल का आपस में मेल होता है, उसी प्रकार कर्म प्रदेशों और आत्म प्रदेशों का परस्पर एक दूसरे के साथ संबंध हो जाता है, वह द्रव्य बंध कहलाता है। दूध पानी की तरह एक, एक में एक हो गए ना, जिस तरह से मिल गए, अलग अलग दिख नहीं रहे हैं, लेकिन ज्ञानी भेद विज्ञान के दम पर दूध और पानी को भिन्न भिन्न कर देता है, अज्ञानी नहीं कर पाता है।
जल पर जल पर जो तन मिला भिन्न भिन्न नहीं है।
क्या अज्ञानी जीव तो कहेगा क्या कि एक ही है, दूध है, दूध है, दूध है। अरे भाई नहीं, इसमें दूध अलग है और पानी अलग है। कि क्या बात करते हो, ऐसा कैसे हो सकता है कि डालो इसके अंदर कुछ नींबू निचोड़ दो इसमें तो क्या होगा, दूध अलग हो जाता है, फट जाएगा, वो क्षार क्षार हो जाता है, वो अलग अलग हो जाता है।
फट जाएगा।
ये हंस जब उस पानी मिले हुए दूध को पीता है तो दूध दूध पी लेता है, क्या दूध दूध पी लेता है और पानी पानी रह जाता है।
चोंच डालता है चोंच। चोंच डालता है उसमें खट जाता है फट जाता है। हम्म।
बोलो, बिल्कुल ये कह रहे हैं जो बंद है आत्मा निर्विकार शुद्ध तत्व चैतन्य तत्व इस देह देवालय में विराजमान, और उसके साथ में कर्म वर्गणाएं कर्म प्रकृतियां आत्मा के साथ में आकर के चिपक गई, बिल्कुल सर्वांग में सर्व आत्म प्रदेशों के साथ में वे चिपक गए, वे कर्म परमाणु, वे कर्म प्रकृतियां। बोले इसका नाम है बंध, ये द्रव्य बंध कहलाता है। तत्वार्थ सूत्र आठवें अध्याय का पहला सूत्र है, मिथ्या दर्शना विरति प्रमाद कषाय योगा बंध हेतु है। क्या इस सूत्र के द्वारा मिथ्या दर्शन, अविरति, प्रमाद, कषाय और योग ये पांच भाव बंध के कारण बतलाए गए हैं। नाम बार बार कई बार आ चुके हैं अपने इसी सेशन में, इसी श्रृंखला में, आप लोगों को याद भी हो गए होंगे और याद हो जाने चाहिए, बार बार में आती है ये चर्चा। मिथ्यात्व अविरति प्रमाद कषाय योग बंध हेतवाह, मिथ्यात्व अविरति प्रमाद कषाय योग बंध हेतवाह, ये बंध के हेतु हैं।
योगा बंदित
और द्रव्य संग्रह में इन्हीं को मिथ्यता विरधि पमाद, पीछे गाथा दी थी इस तरह की, इत्यादि तीसवीं गाथा द्वारा, अपने यहाँ आई थी दस पांच पेज पहले, अपन ने पढ़ा था ये गाथा पांच सात पेज पहले, तो इत्यादि तीसवीं गाथा द्वारा भावाश्रव के कारण बताया है। अब समझना, समझना एक बहुत महत्वपूर्ण बात, बहुत महत्वपूर्ण बात कह रहे हैं। ये जो प्रकरण यहाँ दिया है ना, कितना मतलब ऐसा है रिसर्च जैसा है ये वर्क, कितना सुंदर प्रकरण है ये। यहाँ मैं बतलाना चाह रहा हूं, विद्वानों का ध्यान आकर्षित करना चाह रहा हूं, हमारे विद्वान साथियों को दिखाना चाह रहा हूं यहाँ। बोलो हमारा ध्यान कभी नहीं गया होगा क्योंकि हम दोनों को साथ साथ में रख करके कभी नहीं देखा। हाँ, इन्होंने एक तरफ तत्वार्थ सूत्र का सूत्र रखा और दूसरी तरफ इन्होंने रखा है उसको द्रव्य संग्रह को, द्रव्य संग्रह की तीस नंबर की गाथा और तत्वार्थ सूत्र के आठवें अध्याय का सूत्र, और दोनों बातों को सामने रख करके ये कह रहे हैं तत्वार्थ सूत्र में जिन बातों को बंध का कारण कहा था, द्रव्य संग्रह में उन्हीं बातों को आश्रव का कारण लिखा। क्या क्या समझ में आ रही है क्या बात? ध्यान दीजिएगा। आश्रव और बंध दो अलग-अलग तत्व हैं, बराबर। एक आश्रव तत्व है, एक बंध तत्व है। तत्वार्थ सूत्र में बंध के कारण बतलाए मिथ्यात्व विरति प्रमाद कषाय योग, तत्वार्थ सूत्र में बतलाए। ये द्रव्य इस किसके कारण है? बंध के कारण है। और इन्हीं कारणों को द्रव्य संग्रह में नेमी चंद्राचार्य देव ने आश्रव का कारण बतलाया, भावाश्रव का कारण बतलाया। तो आप समझ रहे हैं चक्कर क्या हुआ ये? यार ये क्या चक्कर हो गया भाई साहब, ये बात तो कुछ गले नहीं उतर रही है हमारे। ये क्या कह रहे हैं, ये अलग है, ये अलग है, ये चक्कर हो क्या रहा है, ये, ये मैटर क्या है? तो यहां समझा रहे हैं, देखो जरा, इन दोनों कथनों में इतना ही भेद प्रतीत होता है कि आश्रव तो मिथ्यात्वादी रूप परिणामों सहित मन वचन काय की प्रवृत्ति द्वारा आत्म प्रदेशों का परिस्पंदन होते ही हो जाता है, और बंध, बंध के समय में जैसे कषाय रूप परिणाम हो उसके अनुसार होता है। ये, ये मोटा मोटा अंतर ख्याल में आ रहा है। बाकी तो भैया जो आश्रव के कारण है वही बंध के कारण है।
बंदे के समय जैसे
आश्रव के समय बात ये समझना चाहिए आत्म प्रदेशों की चंचलता। तो जहां आत्म प्रदेशों की चंचलता की बात है, जहां प्रदेशों की चंचलता की बात है, उस प्रदेशों की चंचलता को तो हम कहेंगे परिस्पंदन को कहेंगे आश्रव। और इस परिस्पंदन के साथ में
उस काल में कर्म का
कषाय आदि रूप जो परिणाम है
वाश
जिनके कारण कर्म बंध गए, क्या? वो है बंध। आत्म प्रदेशों की चंचलता, प्रदेशों की चंचलता, हलन चलन और प्रदेशों की चंचलता के साथ साथ उन कर्म प्रकृतियों का चिपकना। तो कर्म प्रकृतियाँ जो चिपक गई ज्ञानावरण आदि रूप होकर के, उसका नाम तो है बंध। और कर्म प्रकृतियाँ चिपक, मतलब चिपक नहीं समझो आप, आ गई, उसका नाम है भाव आश्रव। ऐसा। अब इनको समझा रहे हैं, बहुत सुंदर प्रकरण है। अब जो यहाँ शुरू हो रहा है, ये बंध के चार प्रकार संबंधी प्रकरण है। अनेक लोग जानते हैं, जो जानते हैं उन्हें अपने उपयोग की एकाग्रता पूर्वक विचार करना चाहिए। सच में बड़े सुंदर सुंदर प्रकरण हैं। बार बार पढ़ो, बार बार पढ़ो, बार बार चिंतन करो, पक्के करो, उपयोग की एकाग्रता होती है। हैं? फिर से समझा रहे हैं, किसको समझाना है फिर से? भावाश्रव भावबंध को। भावाश्रव माने तो राग और उस राग की स्निग्धता नाम का गुण उस राग में, राग परिणाम और राग परिणाम में स्निग्धता नाम की एक विशेषता, चिकनाई नाम का तत्व। जैसे कहते हैं तेल और तेल की चिकनाई, ये दो चीजें हो गई ना, तेल और तेल में चिकनाहट, उसका गुण।
उसका गुण।
तो राग और राग की चिकनाई, कषाय और कषाय में स्निग्धता, वो जो उसकी स्निग्धताएँ हैं वो है भावबंध। तीव्र राग नहीं कहेंगे, तीव्र राग की बात नहीं है, मतलब अभी तीव्रता मंदता की बात नहीं लगाना। तीव्रता मंदता के आधार पर जो भेद पढ़ेंगे फिर उनको वो अलग प्रकार से कहेंगे, यहाँ वो स्थिति अनुभाग के हेतु पढ़ेंगे। प्रकृति और प्रदेश बंध भी है ना, प्रकृति बंध और प्रदेश बंध, मतलब कुल मिलाकर के कुछ एक योग्यता है जी उस राग परिणाम में। तो राग परिणाम की उस योग्यता का नाम भाव बंध है। ऐसा भाव वही है, लेकिन उसकी एक विशिष्ट जाति की योग्यताएँ हैं जिसे भाव बंध कह करके पुकारा गया है। हैं तो दोनों ही विकारी भाव, छोड़ने योग्य तो दोनों ही हैं, है ना। अब देखिए बंध किस प्रकार से होता है, तो कह रहे हैं प्रकृति बंध, प्रदेश बंध, स्थिति बंध और अनुभाग बंध के भेद से ये बंध चार प्रकार का है। बहुत सुंदर है ये प्रकरण, क्या कह रहे हैं, बहुत ही सुंदर प्रकरण है जो बात कह रहे हैं।
आठ शब्द आठ भाव है बंद भाव बंदी भाव है ये तो बनता है।
प्रकृति बंध, प्रदेश बंध, स्थिति बंध और अनुभाग बंध। अब इनका स्वरूप समझा रहे हैं, ऐसा स्वरूप समझ में आएगा आपको, मजा आ जाएगा। चार तरह का बंध कैसे कैसे होता है। बोले इनमें कर्म वर्गणा का ज्ञानावरणादि माने ज्ञान को रोकना, ये जो स्वभाव है, ज्ञानावरण, ज्ञान आवरण, ये स्वभाव है। ज्ञान को ढकना ये स्वभाव है। दर्शन आवरण आगे लिखा भी है इन्होंने, दर्शनावरण का स्वभाव आत्मा की दर्शन शक्ति पर आवरण डालना है। दर्शन आवरण, क्या वेदनीय का स्वभाव आत्मा को सुख दुख देना है। वेदनीय का स्वभाव सुख दुख देने का है। अन-, अनुकूल वेदनीयम साता, प्रतिकूल वेदनीयम असाता इत्यादि सब प्रकृति बंध कहलाता है। ये फर्स्ट नंबर हो गया प्रकृति बंध। चार प्रकार के बंध में से प्रकृति बंध किसे कहें? बोलो। प्रकृति शब्द का अर्थ होता है स्वभाव, नेचर। प्रकृति माने क्या है? नेचर, नेचर। तो ज्ञानावरणी का क्या नेचर है? बोले ज्ञान को ढकने का। दर्शनावरणी का नेचर कैसा है? दर्शन को ढकने का। मोहनी का नेचर कैसा है? अन-, अंतराय का नेचर कैसा है? तो जिसका जैसा जैसा नेचर है वो उसका कहलाता है स्वभाव। तो ये हो गया प्रकृति बंध, माने जो कर्म परमाणु थे उनके इस इस प्रकार के स्वभाव हैं, इस तरह की योग्यता डेवलप होना उनमें, ये प्रकृति बंध कहलाता है सब में।
सब में बढ़ जाता है।
अभी आत्मा के प्रदेशों के साथ जो कर्म परमाणुओं की संख्या का नियत होना वह प्रदेश बंध है। क्या आत्मा के प्रदेश, आत्मा के प्रदेश, आत्मा का एरिया और उस प्रदेश के साथ में जो परमाणु हैं, पुद्गल के परमाणु जो कर्म रूप होकर के आत्मा के साथ में चिपक रहे हैं, उनकी संख्या का नियत होना, ये नियत संख्या का होना, ये प्रदेश बंध कहलाता है। दो हो गए यहां तक। अभी अभी ये प्रदेश बंध को और बतला रहे हैं थोड़ा सा। प्रदेश बंध माने कितने कर्म बंधते हैं आत्मा के साथ में। अरे उससे भी आत्मा की शक्ति ख्याल में आती है। मैं कभी ये मेरे ख्याल से कर्म सिद्धांत वाले प्रवचनों के अंदर कभी इनकी चर्चाएं आई होगी। अभी अद्भुत कर्म सिद्धांत में तो नहीं आई है, लेकिन पहले जब कभी कर्म सिद्धांत की चर्चाएं और अलग-अलग जगह की हैं, वहां पावर बतलाई है, आत्मा की पावर कर्म के सामने। एक एक आत्मा के प्रदेश पर, सुनिएगा साहब, एक एक आत्मा के प्रदेश पर सिद्ध राशि के अनंतवें भाग में से एक भाग जितने, समझने का प्रकरण है, बिना समझे नहीं समझ में आएगा, कंफ्यूज हो जाएंगे।
प्रकरण ये चल रहा है, बात ये चल रही है, आत्मा को हर समय कितने कर्म बांध रहे हैं, ये बतलाओ।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं श्री निहाल चंद्र जी जैन, श्रीमती अचरज कुमारी जैन, श्री घेवर चंद्र जी जैन, श्रीमती कल्पना देवी जैन, श्रीमती सुनीता जैन, श्री विनय जैन, श्रीमती पूर्वी जैन, जयपुर, राजस्थान।